ये वेल्कम बेक टू यॉर चैनल अर्जी बीटी की सपोर्टर रख्षू तो इस पेज का एड़िन जो है वह भी मैं ही हूँ मैं पहले आप रोग अपने इंट्रेक्शन दिलू मेरा नाम अक्षू जेम्स है और मैं मुरादबाद उत्रप्रदेश से हूँ एजूकेशन की ब पूरा बॉइस लुक में है वह उसका बोलना चलना और लाइक फिलिंग्स वगएरा सब बॉइस की तना उरती है उसको यह भी पसंद नहीं होता है सामने वाला बंदा जो है वह हमें एक बॉइक की तना ट्रेट करें तो उसको बोलते हैं टॉम बोई तो बहुत से कमेंट्स बहुत से लोग मेरे से बुलते हैं कि भाई इसका कमेंट सेक्षन ना कर दो मैंने हर चीज पर कॉइन शेक्षन इसलिए और रखा है कि बहुत वह तो टोलते कमेंट आते हैं फिर मेरे से परदाश नहीं होता है इस बात को छोड़ते हैं बढ़ते हैं मैं आपनी जन्दी की बात करो मेरा 8 standard था मेरे को पता चल गया था मैं क्या हूं मेरी feelings क्या है सब आया 9th class 9th में सब चेंज हो गया स्कूल बगारा सब चेंज हो गया गर्र्स कॉलिज में अडमिशन लिया महां पर भी थोड़ा सा अलग लगा क्योंकि महां पर फस्टाइम जाते हुए मैं सिविल जाते ही है शुरू-शुरू में और लड़किया एकदम सरा जाते थी कि तुमारा नाम क्या है तुम लड़का हो लड़की हो मेरा बस एक ही जवाब रहता था सबसे कि शायरी girls college है तो यहां पर girls ही होंगी तो ऐसे करके मेरा कुछ होता था और ऐसे करके लड़के मेरे बास जी उनका क्रशाद गया तो मैंने सोचा चलो छोड़ो जो हो रहा है हमने दोस्तों मेरे को कुछ नहीं बता था एलगीविटी वारे में आया 10th क्लास 10th क्लास में मेरे को पता चला कि यह LGBT community क्या है क्या नहीं है यह सब इसमें कैसे-कैसे sexuality है यह सब मेरे को पता जलता रहा है तो फाइनली मेरे को एक अच्छी knowledge हो गई मैंने एक अच्छी knowledge गया यह चर्स की वीडियो से और अपने प्यूर भाईयों की वीडियो से और राजर भीया की वीडियो से सो आते हैं पैरेंट्स के ऊपर बहुत से लोगों के मेरे पास message comments वगरा आते हैं कि बाईया अपने घरवालों को कैसे मनाया हम अपने hair cutting के लिए अपने घरवालों को कैसे मनाया थोड़ा सा मेरे को बताओ मैं अपने घरवालों को कोई नहीं मनाया वसरों से मैंने अपने नानी से बोला था कि मेरे को hair cutting करवानी है मेरे 7th 8th class अबाल जोते हैं यहां तक कि थे तो उसकी बाद मेरे नानी कर दिया करते हैं घर में ही ऐसी ही चलता था फिर फैशन आता है और उसके recording बच्चे चलने ल आ Celiaी कटिंग होती है मेरे को क्हां मिठी भि behavior को क्या बोलते हैं क्या बालों के लिए कोई नहींहें कोई पिंट्म रहारा बहर से बाहर बोलते हैं रहे पार वालों के लिए तो सबके हमारे पास जवाब होता है मेरे धर भाले इवन मेरे घरवाले ऐसे हैं अगर मुझे कोई भाड जजबी करें नो उनके सामने वो उसको सुना देते हैं कि हमारा बच्चा है हम उसको रख रहे हैं जैसे रखे हमारी मर्जी ऐसी करके इस चीजमने मेरे घरवाले को मैं चोटी मेरी ममें मेरे से बड़ी मेरी चोटी सिस्टर को अलगवेशन में सब पता है क्या चीज चीजा है यह ऊशल्ष की और फियूज भाई की और राजबिर्भया की वीडियो देखती हैं काफी मोटीवेशन हैं इसको एलगीबीटी कम्यूटी को लेके और वो मेरे को भी बहुत सपोर्ट करती है घर में अगर कोई भार उसे यह बोलता है ना कि क्या बोलता है तुम्हार तो जी जाएगा घर तो वह बे उनको यह जी जानी जाएगा मैं अपरी भावी लेगा होंगी लोग फिर मजापुणा करवाना है और बहुत ही जल एक दो साल में हर्मोस लेना भी स्टार्ट कर देना मेरे को यह मेरा गोल है मैंने अपना गोला भी सेट कर रखा है तो आगे लाइफ में काफे चंजिस आएंगे जो आप मेरी वीडियो की थ्रू देखोंगे सब जानोंगे और मेरी हर टॉमबॉ अपर हम दूस्त से फैमिली वालों से पस यह ही रिक्वेस्ट है कि जो बच्चा तुम्हारा चाहता है तुम्हारे बच्ची की खुश्या तुम उसको भूद हो समाज के अगर सोचोंगे तो बच्चों के खुश्या ने देख पाऊंगे अगर घर में नहीं होंगे तो कैसा और काफी टॉमबोई और काफी LGBT कम्यूनिटी के लोग हैं जो मतलब लोग उनको हरास करते हैं और फिर वो उस वज़ा से सुसाइड भी कर लेते हैं तो यह बात आपको अपने माइंड में रखनी है बस सामने वाला जो चाहता है आप उसको वैसी ट्रीट करो ना कि अगर एक वाला जाता है कि तुम उसको लड़की की तरह कर और तुमसे बात करना वह नहीं पसंद करेगा मेरे साथ भी ऐसी है मेरे कई दोस्त मेरे को ऐसी बुलाता है क्या कर रही है जासी है तो पहले अनको पशल नहीं होता है तो उनकी मैसेज यह पढ़े रहते हैं बना सीन कर तो मेरे को पहले, इसमें मैं comfortable था कि कोई भी मुझे बुला ले चलो, बुला ले कोई निया लेकिन, लेकिन भी मेरे बर्दाश्थ को दोस्तों की बात करी जाये, जोस्तों मेरे बहुत अच्छे हैं एक प principalmente dat लिए ड़्र sentatch ID और होप है कि आगे चलके वो सब चेंज होगा मेरी लाइफ चेंज होगी सब कुछ चेंज होने वाला है बहुत ही जल्द बस इतना सा मेरा मोटिवेशन था और मैं आप लोग क्या ही बताऊं और रही बात अभी बहुत सारे लोग पूछेंगे कि भाई FTM के लिए कैसे मन आओ पापा की बात तो सोचो घर में मम्मी मान गई तो पापा तो मानी गए सब मान गए तो ऐसी मेरे कुछ चोटी सी और मतलब चोटी सी मेरी एक स्टोरी है जो कि आप लोग बहुत जिन से मांग रहे थे तो मैंने सोचा चलो इस टॉपिक पर क्यों ना एक वीडियो बना दी ज जायत कमेंट बॉक्स में पूछा जाया है कि भाई आपके जी एक है क्या इस्टागरम पे मेरे साब मेरे पास काफी मैसिज आते हैं भाई ती स्मार्टो तुमारी जी एक तो हो तो मैं जूट मद बोलो सज बताओ तो मैं आप लोगो सची यह भी बता दूँ कि मेरी कोई ज सब्सक्राइब करने वाला है नहीं और इतना भी अगीन है कि अभी यह स्टोरी जो है वह देखके जो गिरी हुई सोच जो ही जानते होंगे सब चीज के बारे में वह मेरे को आके उल्टा बोलेंगे लेकिन कोई नहीं आप लोग के लिए मोटिवेशन मेरी वीडियो से अगर उसके मोटिवेशन आप लोगो मिल्ला है तो इसके लिए मेरे लिए कोई बुरा नहीं मुझे और अच्छा लगता है बहुता है जब बोलते हैं लोग कि भाई अपनी स्टोरी की वीडियो बनाओ आप लोग जानते हो पस वीडियो बनाने में इतना कॉनफेडेंस नहीं हता तो आप लोग मेरे को बताते रहा ने कैसी बनाने कामेंट्टम दल देना उस टॉपिक पर आपकी वीडियो आजाएगी मेरी पूरी कोशिशी रहेगी आपको जाद जादा इन्फॉर्मेशन और नौलीज दूजवारे के मैं मेरी यूटूब फैमिली का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद मेरे चैनल पे पूरे 21,000 स्क्राइबर हो चुके हैं ऐसी अपना आप प्यार बरसाते रहो और सपोर्ट करते रहो और मोटिवेशन अपना दिखाते रहो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए कि और ना बाइवाद को